हेलो दोस्तों मैं हर्स आप सभी करता हूं अपनी यूट्यूब चैनल पर और दोस्तों आज की वीडियो में एक टैग और वीडियो वाइरल के बारे में बताऊंगा जी हाँ आप लोगों को एक ऐसे टैग के बारे में बताऊंगा जो कि आपको करना है अपने वीडियो में ल है उस चीज का लाइफ प्रूब में दिखाऊंगा लेकिन उस से पहले वे बताऊंगा कि यह प्लेश कौन सा है और लाइफ प्रूब भी अपना दिखाऊंगा मैं कैसे यह टाइग एक टैग जो लगाना है और आपका वीडियो वाइब जाएगा जी हाँ तो यह काफी कमाल की टॉपिक होने वाली है और बहुत ही नॉलिजफुल वीडियोस होने वाली है आप लोगों के लिए करता है कि अगर पसंद आ जाती है तो लाइक करी देते हो इसलिए मैं इसको इसलिए मैं यहां पर लाइक कोई टार्गेट नहीं रखाओं तो चलिए अब वीडियो को स्क्रीन की और बढ़ता हूं और वहां पर आपको दिखाऊंगा लाइट प्रूप करके कि वो टैक कौन सा और आपको कैसे उस टैक को लगाना है मतलब यूज करना है वो एक टैक जो वाइडल टैक है उसी के बिशना बताओंगा और अगर आप लोग यह ट्रिक और अगर फ्रिंट साप लोग यह ट्रिक लगाते हो तो फिर आपकी वीडियो जीरो से हीरो बन जाएगी मतलग की जीर पर देख चुकिया और बूश्ट हो जाएगे एरोप्लाइन के जैसा आपका YouTube चैनल जो है उड़ने लगेगा जी हाँ अब आप लोग भी सोचोगे तो चलिए मुबाइल स्क्रीन के बढ़ता हूं क्योंकि मैं आपको दिखाऊंगा अपने मुबाइल के स्क्रीन पर चलके वह आपके यहाँ पर जोए कुछ अबिडियो से अप्रॉट होना चाहिए आपके मतलब की चैनल पर क्योंकि अगर विडियो गाने का कोई मतलब नहीं ही बनता है और वह वाइरल टेग आपको लगाने कहां लगाँगे जब वीडियो ही नहीं रहेंगे तो आपको वाइरल टेग कहां लगाओगे तो सीधी सी बात है कि आपको वीडियो आपके चैनल पर होना चाहिए अगर नहीं है तो आप 4-5-6 वीडियो अपलोड कर लो कुछ दिन टाइम ले लो फिर इस वीडियो के जो टैग में बता रहा हूँ उसको ट्राइ करो हर वीडियो के टैग में सुरू से ही हर वीडियो में लगाना अभी यहाँ पर क्या करना है कि आपको अपने यूट्यूब इस्टूडियो को ओपन करना है जो एप्लिकेशन होती है जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर अपने यूट्यूब इस्टूडियो एप को ओपन कर चुका हूँ यहाँ पर देख सकते हो और app को open करने के साथ यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ एक चीज जो यहाँ पर देख सकते हूँ मेरी हर वीडियो दो लगवग एक हजार डेड़ जार या पांसो छेज़ो जाती ही जाती है ठीक है तो यहाँ पर फिलाल जो है आपको टैग कौन से याँच करते है यहाँ पर जो मेरे जो वाइरल वीडियो जे है उसके बिस में बात करूंगा क्योंकि यह recent के वीडियो जो कुछ दिनों में recent में आए है ठीक है? तो अभी अपने को क्या करना है? यहाँ पर देख सकतू काफी सारी वीडियोज हैं, जो मेरी वाइरल है, और यहाँ पर मैं एक वीडियोज को open करता हूँ, यह YouTube Subscriber वाली कैसे बढ़ाते हैं, ठीक है, तो यह जो वीडियोज है, इस पर मैं आता हूँ, और यहाँ पर जो tag क्या लगाना है आपको, वो मैं सबस type का वार करता है जबकि आपका कोई वीडियो चल रही जैसे मेरी वीडियो अभी आप देख रहे हो तो उसके नीचे मेरा एक ना एक वीडियो आई रही होगी कहीं नीचे में सजेशन में या फिर रिकमंड में आपको आ रही होगी कि आपको ये वीडियो भी इसी का है मतलब म बहुत ज़ादब Puis आएंगे और इस टैग से यकीन मानिए आपके विडियो वायरल होने के चांस हैं और वियूज बहुत ही ज़ादा आएंगे इस टैग से आहनगों बहुत ही चैनल का जो है नाम देना है ठीक है उसके बाद यहाँ पर कोमा डालना है कोमा डालने के साथ आपका चैनल का नाम का एक टैग हो गया दिन उसके बाद फिर से आपको अपना एक नाम का टैग डालना है पूरा स्टा के मतलब की बिना स्पेस के एक बार तो आप स्पेस दिये थ जालना है यहाँ पर यहाँ पर आपको एक बार एड़ लगा देना है और यहाँ पर यहाँ पर लगा करके आप हर्स नहीं आपको डालना है हर्स संकृत इतना ज़्यादा टैग डालने के बाद यह इतना टैग आपके अपनी चैनल का जो आपको डालने के बाद आपको यहाँ पर एड टैग में आप आपका जो वीडियो का topic है मतलब कि how to grow YouTube channel या फिर जो भी आपका वीडियो का topic है उसके बाद आपको वो चीज यहाँ पर लिखना है ठीक है तो जो भी आपका tag यहाँ पर समझ में आ गई होगी आपको यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर how to grow YouTube channel आपका जो sorry यहाँ पर आपका जो tag है वो यहाँ पर पहले लिखना है आपका तीन चार नाम का tag और हर वीडियो में आपको यह करना है ऐसा नहीं कि सिर्फ एक वीडियो में करना है क्योंकि हर वीडियो में करना है जिससे आपका वीडियो जादे से जादे लोग तक suggestion में जाए और यह जो पांच-छे जैसे मेरा चैनल को नाम है और एक बार आप लोग यहाँ पर एड़ी रेट लगा करके भी लिख सकते हो आप चाहे तो और दोनों आपका जब suggestion में जाएगी तो दोनों चीज के वजह से आपका वीडियो हर आपके वीडियो के नीचे suggestion में जाएगी मतलब आपका वीडियो क चल जाती है क्योंकि उसका टैग अपने नाम का वो सुरू से इस टैब का वाइरल करके रखा है और यकिन मानिए यह टैग जो है आपको बाद में आपको बहुत ही जादा काम आएगा क्योंकि जब आपका वीडियो करने लगेगा सर्च में आने लगेगा तो फिर आपका हर वीडियो दीरे दीरे वाइरल होने लगे क्योंकि उस वीडियो के नीचे ही आपका सारा वीडियो जो है आने लगेगा जो वीडियो आपका चल रही है अभी जो वीडियो आप देख रहे है उसके नीचे कोई ना कोई मेरा एक वीडियो आता होगा आप जाके देख सकते हो ठीक है या फिर कभी कभी होता है कि नहीं भी आता है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है लेकिन आप सुरू से करोगे तो आपका हर वीडियो के नीचे यह आयगी सो इसी के साथ उम्मीद करोंगा कि आपको यह वीडियो समझ मैं आइयोगी समझ मैं आ गई तो एक लैक की बना झाल झाल